मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो मेरे पास बैकअप है उसको मैं वापस इस नए चैनल पर अपलोड करूं और जल्दी से जल्दी करूं ताकि आपका काम जो है रुके नहीं। लेकिन दोस्तों ये मैं तभी कर पाऊंगा जब आप तो हैं ही जैसे, लेकिन मुझे इस चैनल को वापस पहुंचाने में आपकी सहायता मिलनी चाहिए।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए r k classes को और करें अपने फर्स्ट एंड सेकंड मैथ्स का सपना साकार। Download the app now.
Hello दोस्तों, r k classes के इस नए यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। नया यूट्यूब चैनल Rajkumar Suwalka नाम से ही बनाया गया ताकि आपकी सर्चिंग में कोई परेशानी आपको नहीं आए। दोस्तों इस नए यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपकी पहली क्लास लेने जा रहा हूं। पुराने चैनल पर अपना बहुत सारा कंटेंट था, लेकिन अपने शुभ चिंतकों ने वो फेक स्ट्राइक लगवाकर उसको टर्मिनेट करवा दिया है। लेकिन मैं प्रयास कर रहा हूं कि पुराना जो कंटेंट है उसको मैं इस नए चैनल पर बहुत जल्दी ही अपलोड कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास उसका जो बैकअप है वो पड़ा हुआ है, तो उसको उस कंटेंट को मैं इस चैनल पर अपलोड कर दूंगा। बस ज़रूरत है तो मुझे आप लोगों के सपोर्ट की, तो वापस इस चैनल को उस लेवल पर पहुंचाने के लिए आप अपना पूरा सपोर्ट देते रहिए। बस बाकी का काम मैं बेहतर ढंग से करने का आपके लिए प्रयास करता रहूंगा। क्लियर दोस्तों, आज मैं numerical analysis स्टार्ट करने वाला हूं और numerical analysis में वैसे तो ये बुक बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव है और एकमात्र ऐसी बुक भी है जिसमें आपको ग्रेजुएशन में कैलकुलेटर अलाउ था। एकमात्र ऐसी बुक जिसमें आपको ग्रेजुएशन में कैलकुलेटर अलाउ था। लेकिन अपनी नीड कैलकुलेशन की नहीं है, हम ट्रिक बेस पर चलेंगे तो अपना काम बहुत इजीली हो जाएगा। क्लियर। इस बुक की अगर मैं बात करूं तो इसमें से आपके 4 क्वेश्चन तो आएंगे ही, 3 या 4 क्वेश्चन आपके इसमें से आएंगे। एंड एलपीपी की अगर मैं बात करूं लीनियर प्रोग्रामिंग की, वहां से 2 या 3 क्वेश्चन आएंगे। क्लियर। अब स्टूडेंट यहां पर आगे की बात शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा स्ट्रेटेजी बताना चाहूंगा इस 300 नंबर वाले पेपर की। एक स्ट्रेटेजी तो आपको 200 नंबर वाले के लिए बनानी है, जिसमें से 40% अगर आपको मिनिमम मार्क्स लाने हैं ना, तो 80 नंबर तो यहाँ पर कम से कम वैसे भी लाने ही आपको। क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग देखो, एक दिन मैं पहले भी मैंने आपको बताया था कि हम 300 प्लस का स्कोर कैसे कर सकते हैं बहुत आराम से। क्लियर।
वैसे तो इसमें थोड़ा बहुत वेरिएशन होगा इन दोनों में, इसमें -5 मार्क्स और इसमें +5 बढ़ेंगे, लेकिन है अगर इसी को अगर हम सत्य मान लें, अगर इसी को हम सही मान लें तो 9, 10th और 11, 12th इसके मिलाकर आपके 90 क्वेश्चन आएंगे, ग्रेजुएशन के आपके 40 क्वेश्चन आएंगे और इसके आपके क्वेश्चन आएंगे 20 क्वेश्चन। क्लियर? हम इसमें से सिलेक्शन के लिए कितना निकाल सकते हैं और वास्तविकता क्या है, वास्तव में निकाल भी सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर मैं अगर इसको डिवाइड करूँ ना तो इसके 11, 12th के क्वेश्चन आप 60 के लगभग मान लो और इसके क्वेश्चन आप 30 के लगभग मान लो। क्लियर? इसके क्वेश्चन आपके 40 के लगभग सारे क्वेश्चन हैं और इसके 20 के क्वेश्चन हैं। हम कितने सही कर पाएंगे, हमारा टारगेट जो है ना स्मार्ट वर्क पर फोकस होना चाहिए। हार्ड वर्क तो हम कर ही रहे हैं, स्मार्ट वर्क पर भी अपना फोकस होना चाहिए। कैसे? आप देखिए इसको कि 30 जो क्वेश्चन होंगे स्टूडेंट उसमें से आप कितना निकाल सकते हैं। तो 9, 10th का जो मेन लड़ाई यहां पर होती है 90 नंबर, 90 जो क्वेश्चन होते हैं इसमें, क्यों? क्योंकि सबको ही लगता है कि ये मैं कर पाऊंगा बहुत आसानी से, तो सभी यहां पर बराबर भिड़ते हैं और इसमें से कितने क्वेश्चन आप सही निकाल सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैंने ये 60 क्वेश्चन की बात की है ना, जो कंटेंट मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है उस कंटेंट के अनुसार अगर आप चलते हो तो यहाँ पर आप 45 प्लस क्वेश्चन राइट करोगे, अटेम्प्ट नहीं करोगे, राइट करोगे। क्लियर? ग्रेजुएशन जो मेरा प्रीमियम है और भी ज्यादा, इससे भी ज्यादा ग्रेजुएशन वाला प्रीमियम है, इसमें 40 में से अप्रोक्स आपका मिनिमम से मिनिमम अगर मैं चलूँ ना तो भी आपके 25 से लेकर 35 की रेंज तक आप क्वेश्चन सही करके आओगे, क्योंकि ये मैंने पढ़ाया है तो मेरा विश्वास तो बोलेगा ना। क्लियर? अब स्टूडेंट यहाँ पर ये जो 30 मार्क्स का रहा ना, अगर मैं इसकी बात करूं तो 9, 10th का जो कंटेंट है इसमें क्वेश्चन जो है काफी ट्रिकी बेस पर अगर आप करेंगे ना तो आपको सारे ही क्वेश्चन करने में आनंद आएगा। क्योंकि मैंने एसएससी की तैयारी करते समय एक बुक को 18 बार पढ़ा था और 18 बार पढ़ते समय मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि ये क्वेश्चन कई बार क्या होता है कि देखते ही हमें आंसर का एहसास हो जाता है, क्योंकि 18 बार पढ़ने का एक फायदा मिला कि मुझे क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का जो नजरिया है ना वो मैं बिल्कुल बदल देता हूँ। केवल एसएससी की जो ट्रिक्स है उसके बेसिस पर भी अगर मैं आपको ये 9, 10th का कंटेंट पढ़ाऊं तो स्टूडेंट इसमें आप है ना 25 से भी ज्यादा क्वेश्चन सही कर लोगे। और ये सब कुछ अगर सही चलता रहा तो मैं 1 तारीख को इस कोर्स को लॉन्च करने वाला हूँ, 9 10th वाला जो पार्ट है। और इसमें मैं आपको ये पूरा कंटेंट एसएससी की जो ट्रिक्स है जो मैंने सीखी है उसकी हेल्प से करवाऊंगा, जिससे आप लोगों के जो क्वेश्चन है बहुत स्मूथली हो जाए, बहुत ईजीली हो जाए, और जहां पर ज़्यादा लड़ाई है ना वहां पर हम और भी ज़्यादा गेन कर पाए। अब ये 40 मार्क्स जो है स्टूडेंट, इसमें से 20 क्वेश्चन आते हैं और इसमें से आप मान के चलिए 15 क्वेश्चन भी सही करके आएंगे ना कम से कम। और ये एक ऐसा पार्ट है जिसमें से 15 क्वेश्चन सही करना कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है, 15 क्वेश्चन आराम से यहाँ पर सही हो जाते हैं। अब अगर आप इनको कम से कम भी जोड़ोगे ना तो कितने क्वेश्चन हमने सही कर लिए होंगे, देखो देखिए ये हो गए आपके लगभग कितने 70। क्लियर? अरे भाई 20 मान लो, इधर से 20 मान लो, इधर से 40 मान लो, इधर से आप मान लो 20 और इधर से आप मान लो 15। कितने क्वेश्चन होते हैं ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट भाई, यहां से अगर आप 20 मान रहे हो, यहां से आप 45 मान रहे हो, यहां पर बीच की रेंज मान लो आप 30 मान लो, 25 मान लो, और यहां से 12-13 मान लो, इतने तो होंगे ना, मैं ज्यादा तो नहीं ले रहा हूं। मैंने 9 10th के पार्ट में से 20 ही लिए, यहां पर 25 होने चाहिए वैसे, भले यहां पर आप 42 ही कर लो कोई बात नहीं, कि यहां से जो 60 नंबर है वहां से 42 कर लेंगे। तो इनको अगर आप जोड़ते हो ना तो ये आपके हो जाएंगे 9 और ये हो जाएंगे आपके 10। 110 क्वेश्चन का टारगेट आपका बैठेगा और ये आपको 220 नंबर दे रहा आराम से। ये जो पार्ट है दोस्तों ये आपको कितना नंबर दे रहा है, 220। और मिनिमम क्वालिफाई अगर करते हो तो भी 80 नंबर इधर से लेकर आ रहे हो आप। 80 और 220 ही 300 हो गए। मैं तो मिनिमम चीजों की बात कर रहा हूं। तो स्टूडेंट यहाँ पर 300 प्लस का स्कोर अगर आप कर लेते हो ना मेरे अकॉर्डिंग, तो आपका सिलेक्शन श्योर है 100%। 300 प्लस में तो बहुत ज्यादा श्योर है, रेंज तो उससे डाउन ही रहेगी। क्लियर? तो स्टूडेंट यहाँ पर मैं आज numerical analysis स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि आज अपने नए लेक्चर में नए चैनल पर पहला लेक्चर भी था, थोड़ा सा मेरे लिए डिसअपॉइंट, कुछ दिन से 2-3 दिन से मैं डिसअपॉइंटेड भी हूँ कि पुराना चैनल जिस पर काफ़ी हमने काम किया था वो अब अपने पास नहीं रहा। नए चैनल पर जो भी करना है अब यही करेंगे। दोस्तों numerical analysis में आज जो मैं बात करने वाला हूँ, बेसिक जो फंडामेंटल है उन पर बेस्ड अपने रहेंगे। बेसिक फंडामेंटल से बेस्ड एक क्वेश्चन आपका जरूर पूछा जाएगा। NA में से 4 क्वेश्चन, LP में से आपके 3 क्वेश्चन आएंगे। क्लियर? 2 से 3 क्वेश्चन LP में से आएंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों से एक सजेशन भी चाहता हूं या आपसे एक अनुमति, परमिशन लेना चाहता हूं, और वो परमिशन ये कि मेरी इच्छा ये है कि थोड़ा सा स्मार्ट वर्क पर भी फोकस करें, क्योंकि numerical analysis मैंने स्टार्ट कर दी है ना, अब तो ये एंड भी कर दूंगा मैं, एंड भी मैं ही करूंगा। क्लियर। इसमें आपको numerical analysis में मैं आपकी परमिशन नहीं ले रहा हूं, मैं आपकी परमिशन चाहता हूं केवल एलपीपी में, कि एलपीपी वाले पार्ट को अगर मैं थोड़ा सा स्टॉप कर दूं, या फिर अगर हम जो नारायण जी सर के जो लेक्चर हैं वो भी बहुत अच्छा पढ़ा कर गए, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर आप 2-3 क्वेश्चन के लिए वहां से अगर निकाल लेते हो तो मैं 9, 10th के जो 25 नंबर के जो 25 जो क्वेश्चन है ना, इन 30 क्वेश्चन के लिए आपको मैं बहुत बेहतरीन कंटेंट देना चाहता हूँ। तो एक तरफ तो 2-3 क्वेश्चन की बात रहेगी, एक 30 क्वेश्चन की बात रहेगी, तो इसलिए मैं थोड़ा सा क्या कि मैं गेंद को पूरी तरीके से आपके पाले में डालना चाहता हूँ अब की बार, कि इतना ही कर लिया है हमने तो केवल इसको ही क्यों छोड़े, केवल इसको करने से ही अगर गेंद पाले में आ रही है अपने, तो ये काम बहुत बढ़िया रहेगा ना। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी राय की मुझे जरूरत है, आप क्या चाहते हैं, बिल्कुल फ्रिक्वेंटली होकर आप अपनी बात रखें कमेंट बॉक्स में कि सर बिल्कुल आप अगर ये शुरू करना चाहते हैं तो कर दीजिए। अच्छा, मैं आपको एलपीपी के बारे में भी कह रहा हूँ कि एलपीपी में आपको टाइम मिलेगा तो मैं बाद में आपको करवा दूंगा, क्लियर। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एलपीपी से पहले ये स्टार्ट हो तो दोस्तों यहाँ पर मैं 1 तारीख को इसको लॉन्च करने के बारे में विचार कर रहा हूँ, क्लियर। जैसा भी आपको ठीक लगे। अभी फिलहाल मैं आ जाता हूँ वापस मेन टॉपिक पर, डिफरेंस ऑपरेटर पहला ही topic, difference operator, shifting operator, shifting inverse operator, forward operator, backward operator, ये सारे ऑपरेटर है, क्लियर। आइडेंटिटी ऑपरेटर की बात कर रहा हूं। आइडेंटिटी क्या होती है? जो इनपुट डालो वही आउटपुट हो जाए उसको आइडेंटिटी ऑपरेटर कहते हैं, और आइडेंटिटी ऑपरेटर का नोटेशन आई है, clear. I F X, I square F X हो तो भी आई I F x और F x, result F x ही आएगा कुल मिला के, क्लियर। तो शिफ्टिंग ऑपरेटर पहला आपकी क्या हो गया, आइडेंटिटी ऑपरेटर। आइडेंटिटी ऑपरेटर का नोटेशन आई है। फिर शिफ्ट ऑपरेटर की मैं बात करूं, शिफ्टिंग ऑपरेटर आपके ई पर चलेगा कि कोई भी फंक्शन आपको दे रखा है एफ एक्स और इसको आगे कहीं शिफ्ट करवाना है, कितना आगे शिफ्ट करवाना है वो दिया होगा आपको एच की वैल्यू। अगर आप इस पर ई ऑपरेट करते हो, शिफ्ट करते हो, तो इसका फॉर्मूला होगा ई एफ एक्स बराबर f x plus h, function shift हो जाएगा एक्स प्लस एच पर, क्लियर। अब स्टूडेंट यहां पर ये जो कंडीशन आपको दे रखी है ये ई एफ एक्स है। अगर ई स्क्वायर एफ एक्स की अगर मैं बात करूं ना तो यहां पर आपकी क्या आएगा, देखो ई स्क्वायर एफ एक्स का मतलब हो जाएगा आपके E f x plus h. Square है ना तो एक बार ऑपरेट करवा दिया, एक बार ऑपरेट करवा दिया तो दूसरी बार ऑपरेट कराओगे तो एक्स प्लस 2h हो जाएगा, यानी ई एफ एक्स बराबर f x plus h. E square f x equals to f x plus 2h। तो इसी कंडीशन को अगर मैं जनरलाइज करूं तो e raise to power n f x बराबर f x plus n h हो जाएगा। क्लियर। तो स्टूडेंट ये e raise to power n f x equals to क्या हो गया आपके f x plus n h हो गया। शिफ्टिंग इनवर्स, शिफ्ट इनवर्स क्या होता है, जैसे यहाँ पर ये शिफ्ट है ना ई, वैसे ही शिफ्ट इनवर्स क्या हो जाएगा आपके, शिफ्ट इनवर्स हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ई इनवर्स। और ई इनवर्स को जब आप एफ एक्स पर ऑपरेट कराओगे तो फॉर्मूला होगा f x minus h। Generalise condition की अगर मैं बात करूं तो e raise to power minus f x equal to f x minus h हो जाएगा। क्लियर। फॉरवर्ड ऑपरेटर की मैं बात कर रहा हूं, ये स्टूडेंट यहाँ पर फॉरवर्ड ऑपरेटर आ गया आपके पहला, जिसको हम डेल से बोलते थे, लेकिन अब आप यहाँ पर इसको फॉरवर्ड से बोलो, क्योंकि उल्टे को भी हम डेल से बोलते हैं, सीधे को भी हम डेल से बोलते हैं। तो अब यहाँ पर numerical analysis में इसको फॉरवर्ड और बैकवर्ड से समझेंगे। फॉरवर्ड एफ एक्स का फॉर्मूला होगा f x plus h minus f x, f x plus h minus f x. Clear. अच्छा स्टूडेंट यहाँ पर एक बात बताऊं, एफ एक्स प्लस एच को तो ई एफ एक्स लिख सकते हैं, एफ एक्स को मैं I F x लिख सकता हूँ। तो एफ एक्स अगर कॉमन ले लूंगा तो ई माइनस आई बचेगा ना, दोनों तरफ से अगर एफ एक्स हटा दोगे तो फॉरवर्ड बराबर क्या आ जाएगा आपके ई माइनस आई। पहला रिलेशन आपके तैयार है और इन रिलेशन से आपके एक क्वेश्चन आएगा। क्लियर। तो स्टूडेंट यहाँ पर डेल बराबर आपकी क्या आ जाएगा, ई माइनस आ जाएगा। एक सिंगल परेशानी भी आपकी नहीं छोड़ूंगा मैं, सिंगल प्रॉब्लम भी आप यूं नहीं महसूस करेंगे कि यार ये टॉपिक मेरा थोड़ा सा कमजोर है इसको मैं छोड़ दूंगा क्या, एक भी टॉपिक ऐसा नहीं छोड़ूंगा मैं। क्लियर। मैं चाहता हूं कि गेंद आपके पाले में पहले ही हो जाए कि ये गेंद मेरे पाले में। पहला रिलेशन आप ध्यान रखेंगे forward equals to E minus I। अच्छा स्टूडेंट यहां पर आप लोग देखो del square equals to f, del square अगर ऑपरेट करना तो एक बार में तो डेल को तो बाहर कर दो, एक ऑपरेट करोगे तो f x plus h minus f x हो जाएगा। अब अगेन ऑपरेट करोगे तो अगेन ऑपरेट करोगे तो डेल इस पर अगर ऑपरेट कर रहे हो ना तो इस पर ऑपरेट करोगे दिया आएगा f x plus 2h minus f x, जो भी है उसमें एच और बढ़ जाएगा। और इस पर अगर आप ऑपरेट करोगे एफ एक्स पर तो f x plus h minus का एफ एक्स हो जाएगा। क्लियर। तो ये दो बार ऑपरेट करो, तीन बार ऑपरेट करो, इस तरीके से होता है। अब आप शिफ्ट ऑपरेटर पर कुछ एग्जाम्पल देखिए, फिर मैं फॉरवर्ड के भी एग्जाम्पल लूंगा, बैकवर्ड को समझाऊंगा, बैकवर्ड पर भी एग्जाम्पल लूंगा। तो स्टूडेंट यहां पर आप लोग देखिए e cube x plus h, simple सी बात है, आपको बहुत ज्यादा परेशान नहीं होना है। x plus 3h और sine x plus 3h, बस। हर एक स्टेप को आपको कि ई स्क्वायर को बाहर कर दो और एक बार ई ऑपरेट करो, फिर अगली बार ई ऑपरेट करो, फिर अगली बार, ऐसे क्यों करना भाई? जब हमने जनरल कंडीशन देखी e raise to power n f x बराबर होता है f x plus n h, तो डायरेक्ट लगाओ ना एक्स प्लस 3h और sine x plus 3h, हो गया काम। Clear. E raise to power x plus n h, इस टाइप के क्वेश्चन में आप लोगों को क्या करना चाहिए, एक्स की जगह डायरेक्ट रख दो। क्लियर। भाई सेपरेट ही तो करवा रहे हैं, शिफ्ट ही तो करवा रहे हैं, तो आप यहाँ पर एक्स की जगह क्या लिख देंगे, x plus n h।
आगे बात समझ में। अगर आप 1 बाई 1 करना चाहते हैं, जैसे आपने e की पावर n minus 1 कर दिया, तो एक बार ऑपरेट कराओगे तो क्या आएगा, x plus h आ जाएगा। दूसरी बार ऑपरेट कराओगे तो x plus 2h, तीसरी बार ऑपरेट कराओगे तो x plus nh आ जाएगा। क्लियर? तो ये आपका काम हो गया। ई स्क्वायर x के ऊपर ऑपरेट करवाना तो x plus 2h का होल क्यूब हो जाएगा ना, ये क्या हो जाएगा आपके x plus 2h इसका होल क्यूब, और h की वैल्यू आपको दे रखी है 2, तो ये हो जाएगा x plus 4 का होल क्यूब। कितना आसान है शिफ्ट करवाना यार, कितना आसान है, हर चीज ही आसान है, समझने वाला चाहिए बस। क्लियर? अब स्टूडेंट यहाँ पर आप फॉरवर्ड के बारे में समझ चुके हैं और अब मैं आ जाता हूँ बैकवर्ड में। ये फॉरवर्ड का तो ये कोई formula d square del square बराबर ई माइनस आई का होल स्क्वायर, जैसे ये फॉरवर्ड है ना, फॉरवर्ड बराबर ई माइनस आई है तो फॉरवर्ड स्क्वायर हो जाएगा ई माइनस आई का होल स्क्वायर, तो ये तो लिखा forward square equal to e minus i का होल स्क्वायर। बस बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेना इस पार्ट को, इस पार्ट को सीरियस नहीं लेना। ये क्या है कि कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन का क्या काम, कैलकुलेटर अलग है अपने ग्रेजुएशन में तो अलग था ना यार। क्लियर? हंसी तो आती है दोस्तों, लेकिन वापस वो बात याद आ जाती है जब मुझे चैनल के बारे में याद आता तो लगता है कि रिसेंटली एक बहुत बड़े मैं परेशानी से गुजर रहा हूँ, दो दो तीन तीन परेशानियां एक साथ चल रही जीवन में। बैकवर्ड की बात कर रहा हूँ, बैकवर्ड अगर ऑपरेट करते हो, backward f x, f x minus f x minus h इसका फॉर्मूला होगा। क्लियर? अच्छा स्टूडेंट यहाँ पर एफ एक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, I f x, f x minus h को हम क्या लिख सकते हैं, ई इनवर्स एफ एक्स। तो एफ एक्स अगर कॉमन लोगे तो आई माइनस ई इनवर्स हो जाएगा ना, तो एक नया रिलेशन और क्रिएट हो गया बैकवर्ड का, backward equals to I minus E inverse. Clear? E raise to power 0 बराबर आई होता है और डेल 0 एफ एक्स बराबर क्या होता है आपके 1 होता है। क्लियर? ये आप ध्यान रखना, ई की पावर 0 बराबर आई और बैकवर्ड बराबर I minus E inverse. Clear? अब स्टूडेंट यहाँ पर मुझे इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, देखो evaluate log forward log x. Clear? कैसे फाइंड करेंगे, देखो log of x plus h minus में log of x, तो ये क्या आ जाएगा आपके log, भाई आंसर तो आ गया, log m minus n का फॉर्मूला लगा दो बस, ये आ जाएगा 1 प्लस एच अपॉन में x। Answer तो आ जाता है, अब सॉल्यूशन कहाँ तक ले जाना ये देखो। फॉरवर्ड आप इस पर लगाओ तो फॉरवर्ड का फॉर्मूला क्या होता है, फॉरवर्ड का फॉर्मूला ये लिखा हुआ ना, forward of f x equals to f x plus h minus में एफ एक्स। तो यहाँ पर अगर फॉर्मूला लगाओगे तो ये आ जाएगा आपके tan inverse x plus h और माइनस का टेन इनवर्स एक्स है। अब आप tan inverse x minus y का फॉर्मूला लगा लो और क्या, तो ये आ जाएगा आपके tan inverse x minus y upon में 1 minus 1 plus x y. Clear. तो स्टूडेंट यहाँ पर ये इससे कट जाएगा और आपके आंसर आ जाएगा ये। फॉरवर्ड दो बार ऑपरेट करना e की पावर x पर, तो एक एक बार ऑपरेट करके देखो, 2 तो कांस्टेंट बाहर कर दो, एक बार ऑपरेट करोगे तो e raise to power x plus h और माइनस में e की पावर में x। Clear. अब यहाँ पर आप देखो एक बार और ऑपरेट करोगे ना, तो इस पर ऑपरेट करोगे तो e raise to power x plus 2h और माइनस में e raise to power x plus h, ये तो पहले पर ऑपरेट हुआ, दूसरे पर ऑपरेट करोगे तो e की पावर x plus h और माइनस में e की पावर x हो जाएगा। क्लियर। तो ये क्या बन जाएगा आपके e raise to power x plus 2h minus में 2 e की पावर x plus h और प्लस में e की पावर में x। ये दो बार ऑपरेट करने का ये आंसर आ जाएगा। क्लियर। तो स्टूडेंट ये बैकवर्ड मैंने शिफ्ट ऑपरेटर पर क्वेश्चन लिए, फॉरवर्ड पर क्वेश्चन लिए। क्लियर। आपको लगता होगा कि इतने इजी क्वेश्चन थोड़ी पूछेंगे, नहीं पूछेंगे, लेकिन ये प्रॉपर्टी ऐसी ही बनेगी क्वेश्चन। अच्छा, ग्रेजुएशन में बहुत ज़्यादा नहीं घुमा सकते हैं आपको, बहुत लिमिटेड सोर्सेज है, और जो जितनी भी बुक्स चलती है ना, आप RU के स्टूडेंट हो तो भी वही चलती है, आप MDS के JPH की पढ़ते हो, गोखरू एंड सैनी की पढ़ते हो तो भी वो का वही कंटेंट है। क्लियर। और अगर आप आउट ऑफ राजस्थान के पूरे ऑल ओवर इंडिया में जो मैथमेटिक्स है ना, आप कई सारे यूट्यूब चैनल देखेंगे जिसमें फॉरेनर टीचर है ना, उनके भी मैथमेटिक्स में ये यही कंटेंट है। क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर मैं बढ़ता हूँ आगे। अब इस टाइप के क्वेश्चन आ गए अपने, इस टाइप के क्वेश्चन का हमें क्या करना, देखो ये दो बार रिपीट हो गए आपके। इस टाइप के जो क्वेश्चन होंगे दोस्तों, इसमें आप लोगों को क्या करना चाहिए, एन की वैल्यू लेट कर लेनी चाहिए। भाई एन टाइम तो कौन निकाले, आप एन की वैल्यू लेट कर लो। भाई जो भी एन की वैल्यू अगर मैं 1 लेट करूंगा तो सारे ऑप्शन में एन बराबर 1 रख देंगे, कौन सा आपके टकरा रहा है, या एक ही बार में अगर राइट आ जाए आंसर आ जाएगा तो वो भी ठीक है। तो आप एन बराबर 1 पर चेक कर लो, एन बराबर 1 पर फॉरवर्ड निकाल लो आप 1 अपॉन एक्स। तो एन बराबर 1 पर निकालोगे दिया जाएगा 1 अपॉन में x plus H, और x plus H की वैल्यू यहाँ पर 1 दे रखी है, h बराबर आपको 1 दे रखा है, तो x plus H minus में 1 अपॉन में x। Clear. तो ये आपकी क्या बन जाएगा 1 अपॉन में x plus 1 और माइनस का 1 अपॉन x। क्या कॉमन आ रहा है आपके, एलसीएम क्या आ रहा है x plus 1 और ये x, तो इधर आ जाएगा x minus का x minus का 1 यानी माइनस 1, और ये आ जाएगा आपके x into x plus 1। अब आप ऑप्शन में भी n बराबर 1 रख दो, तो RHS जो है ना, मेरे लिए ऑप्शन यहाँ पर क्या है RHS, इसमें अगर आप n बराबर 1 पुट करोगे तो ये आ जाएगा आपके -1 की पावर में 1 फैक्टोरियल 1 अपॉन अपॉन में n की जगह अगर 1 रखोगे तो लास्ट टर्म x plus 1 बन रही है ना, तो यानी आपको x plus 1 पर स्टॉप होना है, x into x plus 1, तो ये आ जाएगा माइनस का 1 अपॉन में x into x plus 1 आ जाएगा। क्लियर। तो स्टूडेंट ये आपके n बराबर 1 पर लेफ्ट राइट और लेफ्ट साइड और राइट साइड मैच हो गई ना, तो ये हो गया ना इजी तरीका। अब इसको अगर मान लो कोई ऑप्शन आपके टकरा जाए तो n बराबर 2 पर और उसको कॉन्ट्राडिक्ट करवा लीजिए, अगर दो ऑप्शन में कॉन्ट्राडिक्शन आता है तो n बराबर 2 पर चेक करके उसको रिजेक्ट कर दीजिए। ऐसे स्टूडेंट यहाँ पर ये तो अकेले ही है ना forward of log of f x, तो इसका आंसर तो वैसे एक लाइन में आ गया। देखो कैसे, log f of x plus h minus log f x, लेकिन दिक्कत ये है कि यहाँ पर आपके प्रूव की कंडीशन के अकॉर्डिंग लाना है, तो सॉरी प्रूव की कंडीशन के अकॉर्डिंग लाना है, तो प्रूव की कंडीशन में देखो log m minus log n को आप क्या लिख सकते हो, log m upon में n। फिर भी प्रूव की कंडीशन के अकॉर्डिंग नहीं है, प्रूव की कंडीशन के अकॉर्डिंग कैसे आएगा, यहाँ तो फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स ही, तो फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स का फॉर्मूला होता है f x plus h minus f x, तो ऊपर तो माइनस एफ एक्स नहीं है, तो ले आओ आप माइनस एफ एक्स लेस कर दो और प्लस एफ एक्स कर दो। क्लियर। तो ये दोनों स्थितियां हमने अपनी तरफ से लिखी। तो स्टूडेंट ये तो आपके क्या बन जाएगा लॉग, ये तो बन जाएगा फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स और ये आ जाएगा प्लस का एफ एक्स अपॉन में एफ एक्स, और ये हो गया आपके प्रूव। कैसे, ये बन जाएगा आपके log 1 plus forward f x upon में एफ एक्स। क्लियर। तो ये फॉरवर्ड पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल मैंने लिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ मिक्स टाइप के क्वेश्चन, कुछ बैकवर्ड के क्वेश्चन भी मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं। तो देखिए आप यहाँ पर ये डेल स्क्वायर बराबर डेल स्क्वायर अपॉन ई, इस पूरे पर आपको ऑपरेट करवाना एक्स क्यूब को, वेयर एच की वैल्यू आपको दे रखी है 1। क्लियर। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, पहले डेल पर ऑपरेट करवाएंगे कि ई पर ऑपरेट करवाएंगे या कैसे क्या करेंगे। तो आपको इसमें क्या करना है कि रिलेशन नहीं होता क्या फॉरवर्ड का ई के साथ, हमें ये पता होना चाहिए कि फॉरवर्ड का ई के साथ रिलेशन होता है ई माइनस आई, तो ये यहां पर आप पुट कर दो ना, E minus I, E minus I इसका होल स्क्वायर अपॉन में ई, और इधर आ जाएगा आपके एक्स क्यूब। ये आपके क्या बन जाएगा e square minus 2e plus का आई और अपॉन में ई। तो इसको अगर आप शिफ्ट करवाते हो, अगर ई को ऊपर ले जाते हो तो ये बन जाएगा ई माइनस का 2i, क्योंकि ई और ई कटेगा ना तो आई बनेगा, और ये ऊपर जाएगा तो ई इनवर्स आ जाएगा। क्लियर, क्योंकि इकाई को किसी से ही गुणा करो वो का भी रिजल्ट आता है, और ये हो गया एक्स क्यूब। बस हो गया काम। इसको आप शिफ्ट करवा दो तो ये बन जाएगा x प्लस 1 का क्यूब माइनस का 2x cube, identity में वो का वही आता है, और ई इनवर्स के साथ तो ये आएगा x minus 1 का क्यूब। बस इसको आप सोल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो सोल्व तो आप लोग कर लोगे इसको। क्लियर। तो स्टूडेंट ये आपके इस टाइप का क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। क्लियर। अब आप लोग देखो फॉरवर्ड ऑफ फैक्टोरियल एक्स, इसको इसके बराबर लाना, वेयर h बराबर आपके 1 है, तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला चले तो यहाँ पर क्या आएगा, x plus h minus f x। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, x plus 1 और ये वाला। तो आप देखो अगर मैं फैक्टोरियल x common लेता हूँ तो x plus 1 minus 1, तो x factorial x आएगा। क्लियर। अब मैं कुछ फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों पर क्वेश्चन ले रहा हूं, तो पहले फॉरवर्ड का देख लीजिए एक और। इसका क्या हो जाएगा, a तो कांस्टेंट है और b c और x plus h minus f x, यानी a b c x, भाई f x plus h minus f x, इसमें से आपके क्या कॉमन आ रहा है, a common आ रहा है और b की पावर में सी एक्स कॉमन आ रहा है, तो बचेगा क्या, b की पावर में सी एच और माइनस का 1 बचेगा। क्लियर। ये आंसर आ गया। एक बार फॉरवर्ड निकाल, दोबारा फॉरवर्ड निकालना हो तो इसका ही तो निकालोगे, तो अगेन बी की पावर सी एच माइनस 1 आ जाएगा, तो उस पर स्क्वायर आ जाएगा। एन टाइम निकालोगे तो इस पर एन पावर आ जाएगी बस। क्लियर। बैकवर्ड के भी कुछ क्वेश्चन देख लीजिए आप। बैकवर्ड में क्या होता है, f x minus f x minus h होता है। क्लियर। तो स्टूडेंट यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, अगर इस पर अप्लाई करोगे ना तो f x minus f x minus h का होल स्क्वायर, और इस पर अप्लाई करोगे तो 2 और ये हो जाएगा x minus x minus h। Clear. तो देखो ये अब क्या बन जाएगा आपके x square minus x square plus 2hx और माइनस का एच स्क्वायर, इससे ये कट जाएगा और प्लस का क्या आएगा 2h आएगा, इससे ये कट जाएगा तो ये आ जाएगा आपके 2hx minus h square और प्लस का 2h। Clear. अब फॉरवर्ड बैकवर्ड आप cos x का खुद निकालना, cos x minus h minus का cos x minus cos x minus h, और उसमें CD formula भी लगा देना। तो स्टूडेंट ये बात हो गई आपने फॉरवर्ड की, और फॉरवर्ड पर एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। क्लियर। क्या होगा देखो, f x plus h minus f x, तो h की वैल्यू 1 है ना, तो हर एक x में आप x plus h करते जाओ, तो x plus h करोगे तो 1 बढ़ जाएगा, ये माइनस में एफ एक्स यानी x, x plus 1 और x plus 2, क्या कॉमन आ रहा है आपके, x plus 2 और x plus 1, क्या बचेगा x plus 3 और माइनस का x, तो ये कट जाएगा और 3x plus 2 और x plus 1 आ जाएगा। क्लियर। तो I think shift operator, forward operator और बैकवर्ड ऑपरेटर, इन तीनों में तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बेसिक फंडामेंटल यही है। क्लियर।
अब मैं प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूं। प्रॉपर्टी क्या है स्टूडेंट, जैसे हम अवकलन करते हैं ना, वैसे ही कुछ उस टाइप का ही है, प्रॉपर वो का वही नहीं, कुछ उस टाइप का ही है। जैसे मैं forward of f x g x की बात कर रहा हूँ, इसका फॉर्मूला क्या है, जैसे दो फलनों का अवकलन करते हैं ना, एक को छोटा दूसरे का अवकलन प्लस दूसरे को छोटा पहले का अवकलन। ऐसे देखो यहाँ पर f forward of f x g x, f x plus h forward g x plus g x forward f x। अब कोई ये कहे कि सर यहाँ जी एक्स प्लस एच लिखना तो नहीं भूल गए, अरे भाई नहीं भूले, मैं आपको इसका प्रूफ बता रहा हूँ कैसे होगा। आप तो इसको सीधे तरीके से देखो कि अपने पास तो फॉरवर्ड ऑफ है ना, तो इसका फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स क्या लिखोगे, एफ एक्स प्लस एच और जी एक्स प्लस एच, क्लियर, और माइनस में एफ एक्स जी एक्स, यही तो लिखोगे f x into g x, भाई एक्स की जगह एक्स प्लस एच और माइनस में वो फंक्शन। अब स्टूडेंट यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से अगर कुछ करना है ना, तो यहाँ पर कुछ एड और लेस करवाने की गुंजाइश है। एड और लेस क्या होगा यहाँ पर, अच्छा आप कुछ भी एड और लेस करवाना चाहते हैं ना, तो आप यहाँ पर माइनस का f x plus h g x ये एड और लेस करवा दो, क्लियर, क्योंकि f x plus h common आ जाएगा, तो एफ एक्स प्लस एच और जी एक्स लेस करवाया और वापस ऐड करवा दो f x plus h g x, ये हमने ऐड करवा दिया, क्लियर। अब देखिए आप इन पहले और दूसरे में से आप देखो, इनमें से f x plus h common आ रहा है, अगर एक्स प्लस एच कॉमन लोगे तो ये आपके जी एक्स प्लस एच और माइनस का जी एक्स, और इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, तो प्लस का जी एक्स अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो लास्ट वाली टर्म का तो एफ एक्स प्लस एच और इस टर्म का माइनस का एफ एक्स, तो आपको क्या लगता है ये क्या बन गया, f of x plus h और ये बन जाएगा आपके फॉरवर्ड ऑफ जी एक्स और माइनस प्लस का जी एक्स और ये बन जाएगा फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स, जो आपके यही तो फॉर्मूला है। अब स्टूडेंट इसका एक फॉर्मूला और क्रिएट कर सकते हो, अगर आप इसमें ये वाली टर्म ऐड नहीं करके g x plus h f x और g x plus h f x add less करवा देते ना, तो आपका फॉर्मूला ये बन जाता g x plus h forward f x plus f x और फॉरवर्ड ऑफ जी एक्स, ये फॉर्मूला बन जाता, क्लियर। तो ये तो हो गया आपके इसका फॉर्मूला, फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको। अब आपके forward of u upon v यानी f x upon g x, इसका फॉर्मूला होगा। देखो इसका याद करना थोड़ा आसान, जैसे अपॉन में you upon we में क्या था, we square, we को छोड़ा यू का अवकलन माइनस you को छोड़ा वी का अवकलन, तो वही तरीका f x plus h sorry g x plus h और जी एक्स, then जी एक्स को छोड़ेंगे तो इसका क्या हो जाएगा forward of f x minus f x को छोड़ेंगे तो इसका क्या हो जाएगा फॉरवर्ड ऑफ जी एक्स हो जाएगा, क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट लिखा हुआ है कि अगर फॉरवर्ड किसी फंक्शन का फॉरवर्ड जीरो होता है ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि फंक्शन ही जीरो था वास्तव में। देखो कैसे, आप देखो अगर मैं आपको ये कहता हूं कि एफ एक्स की वैल्यू 2 है और अब आप निकालो फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स, तो आपका फॉर्मूला ये होता है f of x plus h minus का एफ एक्स। तो f of x plus h भी 2 ही आएगा, ये भी 2 ही आएगा, तो 0 आ गया। तो एक बात बताओ, forward of f x 0 आ गया, इसका मतलब एफ एक्स 0 था क्या? नहीं था, कॉन्स्टेंट था। आप इस बात को ऐसे भी समझ सकते हैं, किसी फलन का अवकलन 0 आता है तो फलन क्या होता है? कॉन्स्टेंट होता है। क्लियर? तो ये बात हो गई आपकी एक not important की। अब मैं इन दोनों पर बेस्ड क्वेश्चन ले रहा हूं, इन दोनों प्रॉपर्टी पर। ये तो आपके f x upon g x रूप में लिखा हुआ और ये f x into g x रूप में लिखा हुआ है। कहने को तो ये फॉर्मूले काम में लेने चाहिए, लेकिन ये वाले फॉर्मूले काम में लेने के नहीं है। हम तो वही बेसिक तरीका फॉरवर्ड ऑफ एफ एक्स बराबर f x plus h minus f x वही लगाएंगे। तो इसका क्या हो जाएगा, twice of x plus h, x की जगह आप ऐड कर देंगे तो एक्स प्लस 1 इंक्रीज हो जाएगा, माइनस में 2 की पावर x upon में x प्लस 1। क्लियर? तो ऊपर तो आ जाएगा 2, 2 की पावर x, और यहाँ से अगर मैं ब्रेक करता हूँ तो x प्लस 2 तो बाहर आ जाएगा और ये आ जाएगा x प्लस 1 और माइनस में 2 की पावर x और ये आ जाएगा अगेन x प्लस 1। तो देखो क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ से 2 की पावर x upon में फैक्टोरियल में x प्लस 1 कॉमन ले लेते हैं। अगर ये कॉमन लेते हैं तो ये बचेगा 2 अपॉन में x प्लस 2 और माइनस का 1। तो दोस्तों ये आ जाएगा 2 की पावर x upon में फैक्टोरियल में x प्लस 1 और यहाँ पर x प्लस 2 अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो 2 माइनस x minus का 2, इससे कट जाएगा और आपके फाइनली आंसर आ जाएगा ऊपर तो माइनस में x 2 की पावर x और नीचे आ जाएगा आपके फैक्टोरियल में x प्लस 2 अगेन, क्योंकि x प्लस 2, क्योंकि मैं अगर फैक्टोरियल x प्लस 2 को ये लिख सकता हूँ तो वापस इसको ये नहीं लिख सकता हूँ क्या, तो यही तो कर रहा हूँ मैं। क्लियर? तो आपको u upon v या f x upon g x का फॉर्मूला नहीं लगाना है। ऐसे ही इसमें भी यही काम करो, इसमें भी फॉरवर्ड ऑफ एक फंक्शन जैसे करते हैं ना, e raise to power x plus h log b x plus h और माइनस में e की पावर ए एक्स और log B x, बस आंसर आ गया। अब अगर आपका आंसर मैच नहीं हो रहा तो वो तो आंसर की गलती है, आंसर को ही सोल्व कर लो, ये हो जाएगा, क्योंकि आंसर ने ऐसे कर रखा होगा तो आपके आंसर थोड़ा सा पेचीदा रहेगा, जबकि वास्तविक आंसर तो यही है। क्लियर? अगर आप बुक खोल रहे हो तब की बात बता रहा हूँ, उसमें आंसर को थोड़ा और कंजेस्टेड कर रखा है, मुश्किल बना रखा है, एक्चुअली उसने ये फॉर्मूला लगाया होगा। क्लियर? तो हम उसके आंसर को सोल्व करेंगे तो भी यही रिजल्ट आएगा। क्लियर? ये ज्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों ये आपके इन दोनों प्रॉपर्टी पर बेस्ड क्वेश्चन हो गए। अब मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशन की बात करने वाला हूं। देखिए आप, relation between operators, बेसिक से जो क्वेश्चन आएगा स्टूडेंट, मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है और आता ही है यहाँ से हर बार, और अब भी चांसेज है पूरे के पूरे। आप तो बेसिक चीज़ों को ध्यान रख लो, उसके बेस पर हम सब बना लेंगे। याद किसी को अगर बहुत आसानी से याद हो रहा है तो कर लो, और नहीं भी हो रहा तो हमें ज़्यादा परवाह करने की जरूरत नहीं, क्योंकि हमारे पास सब जुगाड़ है। ये दोनों तो याद है ना, फॉरवर्ड बराबर ई माइनस आई और बैकवर्ड बराबर आई माइनस ई इनवर्स। अगर कोई कहे ये भी याद नहीं, अच्छा ये भी याद नहीं तो फॉरवर्ड का, बैकवर्ड का और ई का तो फॉर्मूला याद है ना, याद है ना। तो अब आप एक काम करो ना, इसके RHS में, इसके RHS क्या है, ई माइनस आई, इस पर अगर आप एफ एक्स ऑपरेट कराओगे तो क्या आएगा, ई पर जब एफ एक्स ऑपरेट होगा तो क्या आएगा, एफ एक्स प्लस एच, और आई के साथ ये ऑपरेट होगा तो क्या आएगा, एफ एक्स आएगा। तो ये तो आपके फॉरवर्ड का ही तो फॉर्मूला है, बस क्या याद करना है इसमें, forward of f x, clear. ऐसे स्टूडेंट यहाँ पर इसका RHS ले लो आप, इसके RHS में ये क्या दे रखा, आई माइनस ई इनवर्स, ये बैकवर्ड के बराबर होता है। चेक कर लेते हैं, क्योंकि बैकवर्ड का फॉर्मूला हमें पता है कि f x minus f x minus h होता है। आई के साथ एफ एक्स ऑपरेट होगा तो एफ एक्स, और ई इनवर्स जब इसके साथ ऑपरेट होगा तो एफ एक्स माइनस एच। तो ये किसका फॉर्मूला है, बैकवर्ड ऑफ एफ एक्स का। तो I minus E inverse backward के बराबर आ गया ना, कहाँ जरूरत है यार हटने की, क्यों होंगे कंफ्यूज। फॉरवर्ड बराबर ई माइनस आई, बैकवर्ड बराबर I minus E inverse, clear. अब मैं इन दोनों की बात कर रहा हूं कि ई फॉरवर्ड और फॉरवर्ड ई ये दोनों बराबर होते हैं। तो मैं एक काम करता हूं ना, थोड़ा थोड़ा दोनों का ही ले लेता हूं। E forward of f x operate कर रहा हूं, तो ई तो बाहर है ही, इस पर ऑपरेट करोगे दिया जाएगा एफ एक्स प्लस एच और माइनस का एफ एक्स। अब आप लोग अगेन शिफ्ट कराओगे ना तो एक्स प्लस एच तो 2h बन जाएगा और एफ एक्स बन जाएगा एक्स प्लस एच। ऐसे आप लोग देखिए, इसको भी आप सोल्व कर लो, forward E f x, f x operate नहीं कराओगे तो कैसे काम चलेगा, तो ये फॉरवर्ड और ये आ जाएगा एफ एक्स प्लस एच, क्योंकि शिफ्ट होगा तो एक्स प्लस एच ही तो आएगा। अब इस पर फॉरवर्ड अप्लाई करोगे तो ये एक्स प्लस 2h और माइनस का f of x plus h. बताओ दोनों रिजल्ट बराबर है कि नहीं है, तो स्टेटमेंट ट्रू है, तो which one is true relation, तो इसमें से अगर ये वाला ऑप्शन में है तो इसको टिक कर देना, क्लियर। ऐसे आप इसको चेक करो, forward E forward E backward और बैकवर्ड ई, ये दोनों कम्यूटेटिव है और ये बराबर होता है आपके फॉरवर्ड के। तो देखते हैं ई बैकवर्ड एफ एक्स, तो बैकवर्ड अप्लाई करोगे तो क्या आएगा, ये आ जाएगा f of x minus f of x minus h. अब इस पर शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगाओगे ना तो एफ एक्स तो हो जाएगा एक्स प्लस एच और ये भी एच ऐड करोगे तो ये है, और ये क्या बन रहा है आपके फॉरवर्ड बन रहा है। ऐसे ही आप लोग देखिए इसको फॉरवर्ड ई, f x, तो सॉरी बैकवर्ड, और ये क्या बन जाएगा, शिफ्ट कराओगे तो x plus H. Clear. अब स्टूडेंट यहाँ पर अगर इसमें बैकवर्ड अप्लाई करोगे ना तो एफ एक्स प्लस एच और माइनस का एफ एक्स, और ये किसका फॉर्मूला बन जाएगा, फॉरवर्ड का। क्लियर, तो ये रिलेशन हो गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर मैं इसमें आ जाता हूँ कि बैकवर्ड बराबर होता है फॉरवर्ड ई इनवर्स, इसको भी चेक करना सीख लो। फॉरवर्ड ई इनवर्स, इस पर अगर आप एफ एक्स ऑपरेट करते हो तो फॉरवर्ड और ये हो जाएगा एफ एक्स माइनस एच, तो एक्स माइनस एच का फॉरवर्ड लोगे तो क्या आ जाएगा, एक्स और एक्स माइनस एच, क्योंकि इसमें एच जोड़ दिया और वही, तो ये आपकी किसके बराबर आ गया, बैकवर्ड के बराबर आ गया। कहाँ दिक्कत आ रही है भाई इसमें, याद नहीं हो रहा है, कंफ्यूज हो रहे हो तो ये जुगाड़ क्या दिक्कत है इसमें, एक एक 10-10 सेकंड में आंसर आ रहे हैं ना, क्या दिक्कत है। पहली बात तो याद करने का प्रयास कर लो, नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं। इसमें आप लोग देखो कि फॉरवर्ड माइनस बैकवर्ड बराबर फॉरवर्ड इंटू बैकवर्ड, तो इसको आप कैसे करेंगे, तो लेफ्ट साइड भी सोल्व कर लो, राइट साइड भी, या फिर पहले राइट साइड सोल्व कर लो। तो देखो यहाँ पर backward sorry forward backward f x, तो अगर आप इसमें बैकवर्ड अप्लाई करते हो तो ये आ जाएगा आपके f x minus f of x minus h। अब इस पर फॉरवर्ड अप्लाई करोगे तो पहले वाले पर फॉरवर्ड अप्लाई करोगे तो क्या आएगा भाई, f x plus h minus f x, ये आएगा ना। दूसरे वाले पर भी अप्लाई करोगे फॉरवर्ड तो ये क्या हो जाएगा, f x minus f x minus h। Clear. तो स्टूडेंट ये तो आपके फॉरवर्ड का फॉर्मूला बन गया और ये आपके बैकवर्ड का फॉर्मूला बन गया। तो आ गया ना देखो कि फॉरवर्ड माइनस बैकवर्ड बराबर फॉरवर्ड इंटू बैकवर्ड। क्लियर। एक ये भी रिलेशन आप लोग देख लीजिए और इस रिलेशन में पहले करेक्शन कर लीजिए, ये वाला आई प्लस फॉरवर्ड और आई माइनस बैकवर्ड ये आई के बराबर होगा। अच्छा आप लोग देखो, या तो गुणा करवा दो, गुणा क्यों करवाएं, ये देखो ना यार, अगर मैं आई को इधर ले आता हूं तो फॉरवर्ड प्लस आई ई के बराबर होगा, और अगर मैं इस बैकवर्ड को इधर ले आता हूं तो आई माइनस बैकवर्ड किसके बराबर होगा, ई इनवर्स के बराबर होगा। तो ये दोनों मिलकर क्या हो रहे हैं, आई हो रहे हैं। कैसे, क्योंकि हमें ये पता है कि फॉरवर्ड बराबर I minus sorry E minus E minus I और बैकवर्ड बराबर आई माइनस ई इनवर्स, इस फॉर्मूले से ये सारी प्रॉपर्टी आप लोगों को एक एक मैंने प्रूव के साथ याद करवाने का भी प्रयास किया। याद हो जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं हो तो ये जुगाड़ है अपने पास, विद इन 10 सेकेंड अपना आंसर वैसे ही आ जाता है। क्लियर, कोशिश करो। फॉरवर्ड बराबर आई ई माइनस आई, बैकवर्ड बराबर I minus E inverse. Clear. फिर है शिफ्ट फॉरवर्ड बराबर फॉरवर्ड ई, ई बैकवर्ड बराबर बैकवर्ड ई और बराबर फॉरवर्ड। क्लियर। फिर अगला है आपके फॉरवर्ड ई इनवर्स बराबर बैकवर्ड और फॉरवर्ड माइनस बैकवर्ड बराबर फॉरवर्ड इंटू बैकवर्ड। क्लियर। और एक रिलेशन, ये रिलेशन याद नहीं हो पा रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हो, ये वाला प्रोसेस स्ट्रॉन्ग रखो फिर। क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर दो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं और ये फॉर्मूले अभी recently first grade sorry college lecturer का जो एग्जाम हुआ था 2 महीने पहले, क्लियर, उसमें पूछा गया था। तो देखिए आप यहाँ पर इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, 2-3 इस साल जो कॉलेज लेक्चर का जो पेपर हुआ ना इसमें पूछा गया था। अपनी जो प्रॉपर्टी है वो ये है और इस प्रॉपर्टी के बेस पर ये दोनों रिजल्ट आ रहे हैं और d का मतलब डेरिवेटिव से d by D x है। देखो कैसे प्रूव करूंगा इसको, ये आपके दे रखा है e बराबर e raise to power में h d। Clear. अब यहाँ पर d की वैल्यू निकालनी है तो आप एक काम करो ना, अच्छा e को आप क्या लिख सकते हो, e को आप लिख सकते हो i plus forward बराबर e raise to power h d लिख सकते हैं ना। अब आप दोनों तरफ log ले लो, log i को आप 1 भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं, और यहाँ पर क्या आ जाएगा log e की पावर में h d, तो e की पावर h d आगे आ जाएगा ना, तो h d और log e तो 1 हो जाएगा, और इसका log 1 plus x का प्रसार क्या होता है x minus x square by 2 x cube by 3 and so on. तो d बराबर क्या आ जाएगा आपके डिफरेंशिएशन बराबर आ जाएगा 1 अपॉन में h forward forward square by 2 forward cube by 3 and so on. Clear. अब आप लोग देखिए इसमें जो क्वेश्चन दे रखा है d बराबर दे रखा है 1 अपॉन h into this, relation तो ये का ही आपके, इसी रिलेशन की हेल्प से आएगा आपके। E बराबर आपकी क्या है e raise to power h d। लेकिन एक बात बताऊं, e का रिलेशन तो फॉरवर्ड के साथ है, ई इनवर्स का बैकवर्ड के साथ है, तो ई इनवर्स तो नहीं है अपने पास, तो बना लो ना, क्या दिक्कत है। आप इसको इस प्रकार नहीं लिख सकते हो क्या, e की पावर माइनस एच डी बराबर e की पावर माइनस, इसके अपॉन में क्रॉस गुणा करवा दिया इसे। अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको हम लिख सकते हैं I minus del, I minus backward. कैसे, अपने पास जो रिलेशन होता है ना बैकवर्ड बराबर में आई माइनस ई इनवर्स, इसकी हेल्प से मैंने ई इनवर्स की वैल्यू निकाल ली। क्लियर। और ये है आपके ई की पावर में माइनस का एच डी। अब अगर आप दोनों तरफ log लेते हो तो log e की पावर माइनस एच डी बराबर log 1 minus backward, तो माइनस का एच डी तो इधर आ जाएगा और इसका माइनस का x minus का एक्स स्क्वायर बाई 2 माइनस का x cube by 3 and so on. तो d बराबर क्या आ जाएगा आपके 1 अपॉन में h backward backward square by 2। इनको आप बहुत अच्छे ढंग से सीख लेना, क्योंकि मैंने क्या कहा आपको कि हमें नंबर इस ऐसी जगह से निकालने हैं, ऐसे कुएं से हमें पानी निकालना है जिसमें हाथ डालना हर किसी के बस की बात नहीं हो। सामान्य तो पहले कुएं की गहराई देखकर ही रुक जाए कि यार यहाँ से पानी मेरे से नहीं निकलेगा, और वहां से हमें बहुत आसानी से निकाल लेना है क्योंकि हमने चरखी लगा रखी है ना। क्लियर? तो ये दो फॉर्मूले भी आपको याद होने चाहिए। अब स्टूडेंट यहाँ पर फंडामेंटल थ्योरम जो आपके इतने बड़े बड़े रिजल्ट को सोल्व करने में थोड़ा सा आसान कर देगा काम को। इस बात को समझने के लिए मैं एक अलग Example दे रहा हूं। अगर आपको मैं ये कहूं कि d2 upon d x square लेना आपको एक्स स्क्वायर का, और अगर d को मैं शॉर्ट में लिख देता हूं double derivative d by d x, d मतलब d by d x of x square, और अगर मान लो मैं आपको कहूं कि 3 टाइम डेरिवेटिव लेना है किसका, एक्स स्क्वायर का, तो एक बात बताओ इसका तो क्या हो जाएगा आपके 2x, one time तो 2x हो जाएगा, और अगली बार कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। क्लियर? और अगर मैं x cube का ले रहा हूँ 3 टाइम डेरिवेटिव, तो पहली बार तो क्या हो जाएगा 3x square, अगली बार क्या हो जाएगा 6x, और अगली बार क्या हो जाएगा 6, क्योंकि आप 3 टाइम डेरिवेटिव लोगे तो पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार ये लिखोगे ना। अगर मैं आपको ये कहूँ कि d cube of x square लेना है तो पहली बार तो 2x हो जाएगा, दूसरी बार 2 हो जाएगा, तीसरी बार भी लेना ही पड़ेगा तो 0 आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? यही सिस्टम यहाँ अप्लाई करूंगा मैं, और वो सिस्टम बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। इस d का मतलब तो आप समझ लो डेल से, और ये x की पावर n है। d का मतलब तो आप क्या समझ लो डेल से, कि अगर आपके d का मतलब मैं डेल n x की पावर n कर दूं तो इसका रिजल्ट आपके क्या आएगा फैक्टोरियल n और h की पावर में n, क्योंकि इसमें h होता है इस वजह से फॉरवर्ड में। देखो मैं 6 को क्या लिख सकता हूँ, फैक्टोरियल 3 लिख सकता हूँ ना, तो d cube यानी फैक्टोरियल 3, तो del raise to power n बराबर फैक्टोरियल n h की पावर n। Clear? तो अब मैं फंडामेंटल थ्योरम पर आ रहा हूँ। फंडामेंटल थ्योरम जो है दोस्तों, यदि एक फंक्शन दे रखा है fx जो आपके n घात का बहुपद है, n घात का बहुपद होने का मतलब n power तक के इसमें x की पावर है, उससे छोटी भी है, और अगर इस फंक्शन का आपको n time forward निकालना है, n time forward of n f x निकालना है, तो दिक्कत मतलब रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट ये होगा कि केवल इसका ही निकालोगे, बाकी सबका तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपके n, अगर n बार निकाल रहे हो ना तो n power से कम के रिजल्ट तो सारे जीरो हो जाएंगे, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, केवल यही तो बचेगा जिसका आप n बार निकालोगे। पहली बार a की पावर n तो कांस्टेंट है, इस वजह से बाहर आ जाएगा। n बार निकालोगे तो पहली बार n आएगा, दूसरी बार n-1, फिर n-2, और ऐसे ये 3 2 1 तक चलता जाएगा, और जिसको आप फैक्टोरियल n लिख सकते हो। क्लियर? तो स्टूडेंट यही तो लिखा है a n factorial n और h की पावर n। Clear? h तो वो आएगा ही फॉरवर्ड के साथ, तो आ गया ना आपके, अगर n घात का बहुपद है तो आपके फॉरवर्ड n time निकालना है तो आप n घात के बहुपद को ले लो, केवल n घात के बहुपद का कर लो केवल, और उसका भी ये वाला जो तरीका है वही काम में लेना है। क्लियर?
अब स्टूडेंट यहाँ पर ये फॉर्मूला तो आपको याद हो गया। अब ये अगर मान लो बहुपद तो n घात का है, लेकिन आप फॉरवर्ड n से भी ज्यादा बार निकाल रहे हो तो डायरेक्ट रिजल्ट लिख दो आप, 0 ही आएगा। क्लियर। और इस पर बेस्ड फंडामेंटल थ्योरम पर बेस्ड मैं कुछ क्वेश्चन ले रहा हूं जो आपके क्वेश्चन को बहुत आसानी से सोल्व कर देंगे। फॉरवर्ड कितनी बार ले रहे हो? 3 बार। तो इसका, इसका और इसका तो 0 हो जाएगा, और इसका ही तो निकालना है, तो इसका क्या हो जाएगा a, और 3 टाइम निकालोगे ना तो x cube का फैक्टोरियल 3 हो जाएगा और h cube हो जाएगा, तो h की वैल्यू 1 दे रखी है ना, तो ये आ जाएगा 6 है, बहुत आसानी से। इतना लंबा चौड़ा कौन करे। फॉरवर्ड 6 टाइम निकालना है तो केवल 6 पावर या उससे बड़ी पावर होगी ना उसका ही निकालेंगे, बाकी सबका तो 0 हो जाएगा। आप देखो सबसे बड़ी घात की गुंजाइश केवल यहीं से है और वो आपके 6 पावर बन रही है, 1 2 3, ये 6 पावर बन रही है। तो फॉरवर्ड 6 ये हो जाएगा आपके a b c, x की पावर 6 और x की पावर 6 से कम घात वाले पद। अब अगर आप इसका निकालोगे तो कांस्टेंट तो आ जाता है बाहर a b c, factorial 6 और h की पावर 6, h की वैल्यू 1 दे रखी है तो ये आ जाएगा 720 a b c आ जाएगा, है ना। देखो सिंपल, क्लियर। ऐसे ही आप लोग देखो फॉरवर्ड n time निकालना है तो आप लोग देखो n घात के बहुपद कौन कौन से हैं, तो अच्छा गुणनखंड कितने हैं, एक गिनती देखो ना, ये 1 2 और n, यानी n गुणनखंड है। n गुणनखंड में प्रत्येक गुणनखंड में x की 1 पावर है, तो ये n बार गुणा होंगे ना तो ये क्या बन जाएगा आपके n घात की हाईएस्ट पावर आ जाएगी। तो स्टूडेंट मुझे n time निकालना है फॉरवर्ड, तो मैं केवल सबसे बड़ी जो घात है ना n की, x की पावर n, वही तो लिखूंगा, और वो आपकी आएगी a1 a2 a3 and so on a n और x की पावर n, और इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा आपके a1 a2 a n factorial n और h की पावर n, और h की जगह आप 1 रख देना। क्लियर। तो स्टूडेंट ये फंडामेंटल थ्योरम का यूज अगर आप लोग करना सीख गए हो तब तो ये क्वेश्चन बहुत छोटे हो जाएंगे, अदरवाइज एक बार निकालो, फिर दो बार निकालो, फिर तीन बार निकालो, निकालते रहो, टाइम वेस्ट होता रहेगा। फैक्टोरियल नोटेशन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके क्वेश्चन में। एक क्वेश्चन के बारे में मैं बता चुका हूं कि फैक्टोरियल नोटेशन से और फंडामेंटल थ्योरम मान लो आप, मतलब वो पुराने नोटेशन से। अब फैक्टोरियल नोटेशन क्या होता है, जैसे फैक्टोरियल को रिप्रेजेंट करते हैं ना, वैसे ही फैक्टोरियल में पॉलिनोमियल को भी रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे करते हैं देखो, अगर आपके फैक्टोरियल 7 या फैक्टोरियल 5 लिखा हुआ तो आप इसको क्या लिखते हो, 5 4 3 2 1 ऐसे लिखते हो ना भाई, इतना लंबा चौड़ा कौन लिखे, फैक्टोरियल 5 लिख दो। ऐसी स्थिति कुछ यहां पर है, X और factorial n, x factorial n, इसको कैसे खोलते हैं? X, x minus h, x minus 2h and so on, x minus n minus 1 into h तक जाएगा। कहां तक जाएगा? अच्छा अगर मैं पूछूं कि बताओ इसमें कुल कितने गुणनखंड है, तो 1, 2 और n minus 1 तो ये और एक ये, यानी n गुणनखंड है। तो x factorial n अगर खुलेगा तो x की घात n का बहुपद बनेगा, x की घात n का बहुपद बनेगा, क्योंकि x कितनी बार गुणा होगा, n बार गुणा होगा। क्लियर? तो स्टूडेंट यहाँ पर x factorial n क्या होता है, n घात का बहुपद होता है। ठीक बात। तो एक बात बताओ, n घात का बहुपद है ये, तो जब आप फॉरवर्ड n time निकालोगे x की पावर n का, x factorial n का, तो x factorial n का क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल n और h की पावर n, वो का वही। क्लियर? अगर आप फॉरवर्ड n plus 1 time निकाल रहे हो किसका, fx का, और fx क्या आपके n घात का ही है, तो n घात का अगर पॉलिनोमियल है तो उसका n plus 1 बार निकालोगे तो जीरो नहीं आएगा क्या? डेफिनेटली जीरो आएगा। क्या बात कर रहे हो? क्लियर? अब आप फॉर्मूला देखिए स्टूडेंट। अच्छा देखो, अगर मैं आपको ये कहूँ कि यार आपको अगर ये समझ में नहीं आ रहा तो क्या करना चाहिए, आप n की वैल्यू लेट कर लो, लेट n बराबर 1 मान लो, n बराबर 1 मानोगे ना तो फॉरवर्ड ये आ जाएगा आपके x1, तो इसकी वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, फॉरवर्ड ऑफ x, ये हो जाएगा आपके फॉरवर्ड ऑफ x, और इसका रिजल्ट आ जाएगा आपके x plus h minus का x, इससे ये कट जाएगा और h बचेगा, n की जगह 1 रखो, ये का ही रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर? अब स्टूडेंट यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, x factorial n बराबर आपके फैक्टोरियल x upon में फैक्टोरियल x minus n, और h बराबर आपके क्या दे रखा है, 1 दे रखा है। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखना। हमने तो ये सीखा कि x factorial n तो इसके बराबर होता है, तो भाई देखो एक बार x factorial n होता तो इसी के बराबर है, x से शुरुआत होगी और कम करते जाएंगे, x minus h, x minus 2h, h की वैल्यू 1 है तो x minus 1, x minus 2, x minus 3, और ये सिस्टम कब तक चलता जाएगा, ये चलता जाएगा आपके x minus n minus h यहाँ तक चलता जाएगा, x n minus 1 into h तक चलता जाएगा। तो h की वैल्यू 1 है लेकिन वो अगली स्टेप में रख देंगे, यहाँ पर आ रहा है। h की वैल्यू 1 पुट करोगे तो ये क्या आ जाएगा, x minus 1, x minus 2 and so on. अगर मैं h की वैल्यू यहाँ पर पुट करता हूँ तो ये आ जाएगा आपके x minus n minus 1, ये आएगा ना, जिसको मैं x plus 1 minus n भी कह सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि बार का मतलब ब्रैकेट सही है। अब स्टूडेंट यहाँ पर जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं ना तो एक पद आपके कम होता जाता है, एक पद आपके कम होता जाता है। जैसे x minus 2 के बाद में क्या x minus 3, x minus 3 के बाद में क्या x minus 4, इसके बाद में क्या है this minus 1 यानी x minus n है, इसके बाद में क्या x minus 1 है। अच्छा स्टूडेंट एक बात बताऊं, अगर मान लो ऐसे फैक्टोरियल 5 लिखा हुआ है, यूं लिखा हुआ 5 4, अगर मैं इसको फैक्टोरियल 3 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ऊपर तो फैक्टोरियल 5 पूरा हो जाएगा, नीचे फैक्टोरियल 3 नहीं हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर कमी पड़ रही है किसकी, क्योंकि एंडिंग 3 2 1 पर हो जाती है ना तो बहुत बढ़िया रहता है, तो 3 2 1 पर नहीं हो रही ना, तो आप देखो यहाँ पर इसके जस्ट बाद में टर्म कौन सी आ रही है, जैसे 4 तक तो लिखा हुआ है, इसके जस्ट बाद में क्या आ रहा है 3 आ रहा है, तो 3 के फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई कर दो। ऐसे ये खुद क्या है x plus 1 minus n, तो इससे 1 कम करोगे ना तो ये आ जाएगा आपके x minus N. तो आप एक काम करो, फैक्टोरियल x minus N से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही फैक्टोरियल x minus N से मल्टीप्लाई करोगे, ऊपर तो आपके बन जाएगा पूरा फैक्टोरियल x और नीचे आपके फैक्टोरियल x minus N हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला आपके इस प्रकार बनेगा। क्लियर। फैक्टोरियल x का मतलब तो होगा x, x minus 1, x minus 2 and so on 3 2 1, और x factorial n power में जब है ना उसका मीन क्या होगा x, x minus h, x minus 2h, इस प्रकार से। क्लियर। अब ये कुछ रिजल्ट जो है स्टूडेंट, ये आप लोग ध्यान से देखना, ये भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट है और एक्चुअल में यही इंपॉर्टेंट है, काम में यही आने वाले हैं। इसकी वैल्यू आपके 1 होगी, इसकी वैल्यू आपके x होगी, इसकी वैल्यू x, x minus 1। कैसे निकाल रहा हूँ? अरे भाई ये जो है ना, अगर मैं यहाँ पर n की जगह 2 रख देता हूँ तो n की जगह 2 रखो इसमें, तो 2 माइनस 1 यानी ये 1 रह गया ना, तो x minus h, x minus h तक जाएगा। तो x minus h का मतलब 2 आएंगे। कब? जब मैंने n बराबर 2 रखा था। अगर मैं h की वैल्यू 1 मान रहा हूँ तो x, x minus 1, ये क्या हो जाएगा x, x minus 1 और x minus 2 आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं इसको इन दोनों को यहीं ब्रेक कर देता हूं तो मैं इसको x factorial 2 x minus 2 लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हो। जैसे आप जैसे फैक्टोरियल 7 को खोल रहे हो तो 7 6 लिखते लिखते आपके समझ बैठ के यही रोक देता हूं, यही रोक दो, क्या दिक्कत है। तो वही तो बात है कि अगर आप इसका प्रसार कर रहे हो तो x, x minus 1, x minus 2, इसमें लास्ट वाला रुकता है, लास्ट वाला बाहर हो जाता है और शुरुआत वाले क्या बन जाते हैं x factorial, जो भी आपके जितने गुणनखंड दे रखे हैं उतना ही आपके पावर में आ जाता है। क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग इस क्वेश्चन को देखिए, ये जनरलाइज कंडीशंस है, 2-3 जनरलाइज कंडीशन लिख रहा हूँ मैं। कहाँ से लिख रहा हूँ? यहीं से तो लिख रहा हूँ। जैसे मैंने ये कहा ना कि x की पावर फैक्टोरियल 3, इसको आप x, x minus 1 और x minus 2 लिख सकते हैं, तो x minus 2 last वाले को अगर बाहर कर देते हैं तो वो एक कम वाला बन जाता है। ऐसे आप देखो, अगर मैं यहां तक का स्टॉपेज कर दूं तो ये आपके x minus n minus 1 h तो बाहर हो जाएगा और ये आपके क्या बन जाएंगे x और n minus 1, एक कम तक बन जाएंगे ना। क्लियर। तो स्टूडेंट यही काम मैंने बिल्कुल यहाँ पर कर रखा है, ये फॉर्मूला जो है यहाँ पर मैंने काम में ले रखा है। क्लियर। तो इसको यहाँ पर मेंशन करने की जरूरत नहीं। और यहाँ पर एक तरीका मैं आपको बता देता हूँ, n की वैल्यू सेटिस्फाई करवा सकते हो, n की वैल्यू से आप यहाँ पर बिल्कुल फटाफट सेटिस्फाई करवा सकते हो। लेट अगर n बराबर 1 मानते हो तो ये x की पावर LHS तो हो जाएगा, ये आपके x है, क्लियर। और अगर मैं n की वैल्यू यहाँ पर रखता हूँ तो RHS में अगर आप n बराबर 1 पुट करोगे ना तो ये आ जाएगा आपके x और ये खत्म हो जाएगा, ये तो हो जाएगा खत्म, और ऊपर आ जाएगा आपके x की पावर 0। x की पावर 0 किसके बराबर होगा, 1 के बराबर। तो LHS और RHS match हुआ कि नहीं हुआ, ऐसे फटाफट ही पता चल जाएगा, क्लियर। अब स्टूडेंट यहाँ पर ये जो फॉर्मूला मैंने लिखा ना, इसकी हेल्प से आप लोग ये वाले जो रिजल्ट है ये बना सकते हैं। ये वाला जो है मैं लास्ट में बनाऊंगा जनरलाइज कंडीशन, फिलहाल आप इसको देखिए। कोई भी बात एक सिंगल कोई भी परेशानी है आपको परेशान करती है तो आप मुझे बिल्कुल मैसेज कर सकते हैं कि सर यहाँ दिक्कत आ रही है, मैं उसको बिल्कुल क्लियर करने का प्रयास करूंगा। आप कभी भी दिमाग में बोझ लेकर नहीं पढ़ें। इतनी सारी परेशानियां होने के बावजूद भी अगर मैं आप लोगों को खुशी खुशी अगर पढ़ाने का प्रयास कर सकता हूं, अगर मैं दिखावा कर सकता हूं, तो आपके पास तो जीवन पड़ा है ना, आपके पास तो कुछ प्राप्त करने के लिए खुशियां पड़ी है, खुशियां आपको खींचनी है, सींचनी है, क्लियर। इसलिए आपको कोई भी ऐसी डिप्रेशन वाली बात तो दिमाग में लानी नहीं है कि यार मैं ये पढ़ लूँ, ये ढीला छोड़ दूँ, ये कम ये ज़्यादा, कुछ नहीं, सब कुछ आपके कंट्रोल में होना चाहिए। क्या कह रहा हूँ मैं, गेंद आपके पाले में ही डालूंगा मैं इस बार, क्लियर। ये वाला देखिए आप, ये कैसे आया, देखो ये इस रिलेशन की हेल्प से आया। अब मैं देखो मैंने यहाँ पर एन के पॉजिटिव वाले रिजल्ट तो बता दिए ना, अब इस स्लाइड में मैं नेगेटिव की तरफ लेकर चल रहा हूँ। और कैसे इस फॉर्मूले को मैंने एक स्टॉपेज देकर ऐसे लिखा ना, अब इसकी हेल्प से नेगेटिव वाला जाएगा। कैसे, n बराबर 0 पुट कर दो। ये जो इक्वेशन फर्स्ट है इसमें आप n की जगह क्या पुट कर दो, 0। Put in equation first n equals to 0। तो n equals to 0 अगर आप पुट करोगे तो ये आपकी क्या बन जाएगा, x 0, और n बराबर 0 करोगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये आ जाएगा x plus h और x minus 1, ये आएगा ना। यानी आप ऐसे लिख सकते हो ना, x minus 1 equal में x plus h, और इसकी वैल्यू 1 होती है ना, तो 1 अपॉन में x plus h लिख सकते हैं। ऐसे अगर x minus 2 की वैल्यू निकालना चाहते हो तो n की जगह पुट n बराबर put n equals to 1, n equals to minus 1 in equation first, n बराबर -1 पुट करोगे तो ये आपकी कंडीशन क्या आ जाएगी, x minus 1, और n बराबर -1 पुट करोगे तो माइनस माइनस -2 हो जाएगा, और -2 और माइनस का चिन्ह प्लस में बदल जाएगा, तो x plus 2h और ये आ जाएगा x और ये आएगा माइनस का 2। x minus 2 निकाल लो तो x minus 2 आप x factorial minus 2 किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा x minus factorial 1 upon में x plus 2h। अच्छा देखो ना, आपने इसकी वैल्यू निकाल रखी है, तो ये अगर आप यहाँ पर पुट करते हो तो ये आ जाएगा आपके x plus h और x plus 2h। अगर मैं अब इस कंडीशन को जनरलाइज करना चाहूँ तो क्या दिक्कत है, अगर मैं आपको ये कहूँ कि x minus N किसके बराबर होगा, तो आपका आंसर ये होना चाहिए कि सर ये इसके बराबर होगा 1 अपॉन में x plus h x plus 2h and so on, x plus n h, ये हो गया बस। Clear, x plus n h, ये नेगेटिव में इसके बराबर लिख सकते हैं। क्लियर, क्या इसमें कोई परेशानी नहीं? तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि यार इस चीज़ को थोड़ा और समझना चाहिए, आप 5-10 मिनट पीछे खींचे, फिर से सुनिए, वहीं के वहीं क्लियर हो जाएगा। क्लियर, तो फैक्टोरियल नोटेशन को समझाने का प्रयास किया है, इस पर बेस्ड क्वेश्चन कैसे करने हैं वो भी हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो इस पर बेस्ड क्वेश्चन है वो हम इसके नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। दोस्तों यहाँ पर क्योंकि ये नया चैनल मैंने क्रिएट किया है, इस चैनल पर मैं आपका सहयोग चाहता हूँ, पूरी मुझे आप लोगों से उम्मीद है, अपेक्षा है, आप अपनी गुरु दक्षिणा में कमी मत रखना। क्लियर, और अधिक से अधिक इस वीडियो को भी शेयर करना, अपने स्टेटस पर भी लगाना, अपने ग्रुप में भी शेयर करना, जहां भी पॉसिबल हो सके सब प्रयास आप अपनी तरफ से करना। क्लियर, इस चैनल पर मैं 11th 12th का, ग्रेजुएशन का और कंपटीशन का जो मैटर है वो अपलोड करता हूँ। क्लियर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए कॉन्सेप्ट फैक्टोरियल नोटेशन पर बेस्ड क्वेश्चन, किसी सारणी में एरर कैसे ढूंढते हैं, इनके साथ। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए r k classes को और करें अपने फर्स्ट एंड सेकंड मैथ्स का सपना साकार। Download the app now.